इंद्रजीत एश्टडी पॉइंट में आप सभी का स्वागत है तो हमें परना है बस किसेर पार्ट नमर दस हम परने थे कलास एट दुर्भा जिसको आप लोगों ने थबनल में देखाई होगा तो यह QR कोड है आप इसे स्केन करोगे तो प्रशनों के उत्तर मिल जाएंगे और फिलिन दे ब्लैंक्स भी आपको मिल जाएंगे और जो बाकी रहेगा आप अपने परिभार जनों से और अपने सिक्षक जनों से पूछ कर उसे आप बनाओ ठीक है एक थी लड़की अब उस लड़की का क्या नाम था उसका नाम था वल्ली अमाई नाम उसका क्या था वल्ली अमाई आठ वरस की थी मतब आठ साल की थी उसे अपने घर के दरवाजे पर खरे होकर सरक की रोनक देखना बरा अच्छा लगता था वली अमाई को अपना नाम भी बड़ा अच्छा लगता था वैसे दुनिया में ऐसा कौन होगा जिससे अपना नाम पसंद ना हो आप सभी को नाम पसंद अपना है के नहीं है जिसको इसको नाम पसंद नहीं है वो कॉमेंट में लिको कि सर मुझे अपना नाम पसंद नहीं है सरक पर वली अमाई की उम्र सरक पर वली अमाई की उम्र का कोई साथ ही नहीं था और वली अमाई के उम्र का साथ ही सरक पर कोई दिखता ही नहीं था अपनी दहलीज पर खरे रहने के अलावा वह कर भी क्या सकती थी और फिर उसकी मा ने उसे सक्त ताकीद कर रखी थी कि वह खेलने के लिए अपनी सरक छोर कर दुसरे सरक पर नए जाएगी ठीक है और ताकीद मतलब होता है मतलब चितावनी देना उसे कठोरता से बोल देना कि तुम अपने सरक को छोर कर दुसरे सरक पर नहीं जाओगे ठीक है सरक पर सबसे ज़्यदा आकर्षित करने वाली बस तो कस्बे की बस थी और सरक पर सबसे ज़्यदा आकर्षित करने वाला था तो कस्बे की बस थी जैसे चित्र में आपको वो बस दिख रही होगे जो हर घंटे उधर से गुजरती थी एक दफा आते हुए और एक दफा लटते हुए एक बार नई नई सवारियों से लदी हर बार नई नई सवारियों से लदी ठीक है? तो यह देखो गडिया इसका क्या नाम था? वली अमाई जो अपने घर के बहलीज पर खरे होकर सरक को निहार रही है बस को देखना वली अमाई की कभी ना खतम होने वाली खुसी का खजाना था और बस का देखना वली अमाई का खुसी का खजाना था जो कमी खतम नहीं होने वाला हर रोज वह बस को देखती और एक दिन एक नन्य से अच्छा नन्य से इक्षा उसने नन्य से दिमाग में घुस कर बैठ गई मतलब एक दिन उसके नन्य से दिमाग में इक्षा बैठ गई क्या बैठ गई कम से कम एक बार तो वह बस की सैर करे गई ही नन्ने से एक्छा बड़ी और बड़ी वली बड़ी हसरत से उन लोगों की तरफ देखती जो सरक के नुकर पर बस से उतरते और चड़ते थे जहां पर बस आकर रुकती थी उनके चेहरे इसके दिल में सौसव विक्छाय सपने और आसाये मतलब सपना और आसा और इक्छा जगा देते थे उसके कोई सहेली सकी सहेली जब उसे अपनी बस यातरा का किस्सा सुनाती सहर के किसी दिर्ष्य का हाल बता कर डिंगे हसती तो वल्ली जल भुन जाती मतलब जलन से भढ़ जाती घमंडी घमंडी वह चिलाती और वल्ली बोलती घमंडी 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 चाहे वल्ली और उसके सहेलीों को इस सब्द का अर्थ मालूम न था फिर भी इसका बेधरक इस्तेमाल करती कौन वल्ली ठीक है दिनो दीन महीनों महीने वल्ली ने बस यातरा से संबंदित छोटी मोडी जनकाडिया गाउं से कभी कभार सहर जाने वालों और बस में प्राया सफर करते रहने वाले यातरियों की आपसी बातचित से प्राप्ट कर ली थी उसने आप मतलब उसने आप से उसने अपने आप भी कुछ लोगों से इस बारे में सवाल पूछे थे और उसने कुछ लोगों से सवाल भी पूछे थे सहर उसके गाउं से कोई 10 किलोमेटर दूर था एक और का भारा था 30 पैसा मतलब एक रुपे में से 30 पैसा इसका मतलब जाने और लोटने दोनों और के 60 पैसे मतलब अठनी से 10 पैसा जादा सहर तक पहुचने में बस को पौने घंटा लगता था पौने घंटा मतलब 45 मिनट सहर पहुचकर अगर वो बस में ही बैठी रही और 30 पैसे और चुका दे तो उसी बस में बैठे बैठे वापस भी आ सकती है यानि अगर वो गाउं से दोपहर एक बज़े चल दे तो पौने दो बज़े सहर पहुच जाएगी और फिर उसी बस से वह अपने गाउं कोई तीन बज़े लौट आएगी मतलब दो बज़े तक वो पहुच जाएगी पौने दो बज़े तक और तीन बज़े वो लौट आएगी ये मन में उसके चलने लगा इस परकार वो हिसाब पर हिसाब लगाती रही योजना पर योजना बनाती रही कि अब तो मैं भी जाओंगी एक दिन की बात है जब यह बस गाउं की सीमा पार करके बड़ी सरक पर परवेश कर रही थी एक नन्गी सी आवाज पुकारती हुई सुनाई दी बस को रोको बस को रोको एक नन्ना सा हाथ हिल रहा था क्या हिल रहा था एक नन्णा सा हात हिल रहा था बस धिमी हो गई कंड़क्टर ने बाहर जुका और कुछ तुनकर कहा तुनकर मतलब आँखे मटोल कर कहा अरे भाई कौन चढ़ना चाहता है उनसे कहो कि जल्दी करे सुना तुमने उस बच्ची से बोलता है कौन चढ़ना चाहता है बस में उनसे कहो कि जल्दी बस में चढ़े बस मैं इतना जानती हूँ कि मुझे सहर जाना है और यह रहा तुम्हारा किराया मतलब उसने बोला मुझे सहर जाना है और यह रहा तुम्हारा किराया उसने रेजगारी दिखाते हुए कहा ठेक ठेक पहले बस में चड़ो तो मतलब थोरे से अकड दिखाते हुए बोला ठेक ठेक पहले बस में चड़ो तो कंड़क्टर ने कहा और फिर उसे धीरे से उठा कर बस में चड़ा लिया और वल्ली को बस में चड़ा लिया चा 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 मैं अपने आप चड़ूँगी तुम मुझे उठाते के हो और उसने बोले तुम मुझे उठाते के हो मैं अपने आप से बस में चड़ूँगी कंड़क्टर बड़ा हसोड था मतलब हसने वाला था अरे मैं सहाब और उसने बोला कंड़क्टर अरे मैं सहाब नडाज क्यों होती हो बैठो इधर पधारो उसने कहा मतलब कंड़क्टर ने कहा रास्ते मतलब रास्ता दो भाई रास्ता रास्ता में सहाब तसरीफ ला रही है और कंड़क्टर ने बोला रास्ता दो भाई रास्ता में सहाब तसरीफ ला रही है मतलब आ रही है दोपहर के उस समय आने जाने वाले की भीर भार हट जाती थी पुरे बस में कुल 6-7 सवारियां बैठी हुई थी और दोपहर में भीर कम होता है केवल कुछ सवारी ही बैठी हुई थी सभी मुसाफिरों से करें वली पर थी और वे सब कंड़क्टर की बातों पर हस रहे थे वली मन ही मन जेप गई आखे फेर कर वह जल्दी से एक खाली सीट पर बैठी उसके बाद बोली गारी चलाए गारी चलाए बेगम साहिबा कंड़क्टर ने मुस्कुरा कर पूछा उसने दो बार सीटी बजाई बस बस क्या चल पड़ी ठीक है बस गरजती हुई आगे को बढ़ी फिर बली सब कुछ आखे फार कर देख रही थी खिरक्यों से बाहर लटक रहे परदे के कारण उसे बाहर का द्रिस देखने में बाधा पर रही थी और बाहर में कुछ परदे लटक रहे थे कपरे इसके वज़ा से उसे देखने में तकलीफ हो रही थी वह अपने सीट पर खड़ी हो गई और बाहर जाकने लगी अपने सीट पर खड़ा होकर वह बाहर जाकने लगी देखो ये किस तरह देख रही है ठीक है? इस समय बस एक नहर के किनारे किनारे जा रही थी रास्ता बहुत ही तंग था मतलब रास्ता में थोड़ा भीड था एक और नहर थी और उसके पार तार के प्रिक्ष घास के मैदान, सुदुर पहाडियां वता सुन्दर पहाडियां और नीला अकास, दूसरी और एक गहरी खाई थी जिसके परे दूर दूर तक फैले हुए हरे भरे खेत जहाँ तक नजर जाती हर्याली ही हर्याली देखती ये देखो किस तरह ये बस से देख रही है दम आखे खोल कर फार फार कर देख रही है ठीक है? पहाडियां, खाई, इधर नदी, नहर और ये हर्याली ठीक है? आख क्या खुशूरत नजा रहा है और उसके आवाज से वो सुचने लगी आह यह सब कुछ कितना अद्भूत है आजानक एक आवाज आई और वह चौक गई सुनो बच्ची वह आवाज कह रही थी इस तरह खरी मत रहो बैठ जाओ वल्ली जो लड़की थी वल्ली बैठ गई और उसने देखा कि वो कौन था वो एक बड़ी उम्र का आदमी था जिसने उसी के भले के लिए यह कहा था लेकिन भले के लिए क्योंकि खिर्की के किडारे बच्चे रहते हैं तो बस से गिड़ जाते हैं लेकिन उसके इन सब्दों से वह चिड़ गई यहां कोई बच्ची नहीं है उसने कहा मतलब वल्ली ने कहा यहां कोई बच्ची नहीं है मैंने पूरा भारा दिया है मैंने पूरा भारा दिया है अब देखो किस तरह बोल रही है कंडुक्टर ने भी बीच में पड़ते हुए कहा जी हां या बड़ी बेगम साहिवा क्या कोई बच्ची अपना किराया अपने आप देकर सहर जा सकता है मत्व versucht कोई बच्च binge किराया देकर सहर जा सकता है वल्ली ने आखे तरेर कर उसकी ऊर देखा मतलब आखों को घुमा कर उसकी तरफ देखा तिर्शी नजर से मैं बेगम साहिवा नहीं हूँ समझें और हाँ तुमने अभी तक मुझे टिकट नहीं दिया है ओ हाँ कंडक्टर ने उसी के लहजे की नकल करते हुए कहा और सब हसने लगे इस हसी में वल्ली भी सामिल थी कंडक्टर ने एक टिकट फारा और उसे देते हुए कहा अराम से बैठो सीट के पैसे देने के बाद कोई खरा क्यों रहेगा मुझे यह अच्छा लगता है वह बोली मुझे यह अच्छा लगता है विल्लिक बोली ठीक है खरे रहोगे तो गिर जाओगी खरे रहोगे तो गिर जाओगी चोट खा जाओगी यह अभी तो डर रहता है ना बस से गिरने का गारी जब एकदम मोर एकदम मोर काटेगी मतलब घुमाओ पर घुमेगी यह जटका लगेगा तभी मैंने तुम्हें बैठने को कहा है बच्ची फिर बोली मैं बच्ची नहीं हूँ तुम्हें बता दिया ना उसने कुड़कर कहा मैं आठ साल की हूँ मतलब चिड़कर कहा मैं 8 साल की हूँ क्यो नहीं, क्यो नहीं मैं भी कैसा बुद्धू हूँ 8 साल बाप्रे कंड़क्टर ने कहा 8 साल बाप्रे बस रुकी कुछ ने मुसाफिर बस में चड़े और कंड़क्टर कुछ देर के लिए बियस्थ हो गया वली बैट गई उसे डड़ था कि कहीं उसकी सीट ही ना चली जाए एक बड़ी उम्र की औरत मतब आंटी जी चाची जी आई और उसके पास बैट कई और अकेले जा रही हो विडिया जैसे ही बस चली उसने वल्ली से पूछा हाँ मैं अकेली जा रही हूँ मेरे पास मेरा टिकट है विल्लि ने फिर हां हां सहर जा रही है 30 पैसे का टिकट लेकर कंडक्टर ने सफाई दिया जी आद आप अपना काम की जयजी विञे डुका लेकिन उसकी अपनी हसी भी छूट रही थी कण्ड़ा भी खिल खिला कर हसने लगा अब हसने का मौका था तो कोई को छोड़ेगा इतनी छोटी बच्ची के लिए घर से अकेले निकलना क्या उचीत है ये सोचो आफ सबीर बुढिया के बखजक बखजक जारी थी उन्तर बखवास करना जारी थी तुम जानती हो सहर में तुम्हें कहा जाना है किस गली में किस घर में ये बखबख था बुढिया का आप मेरी चिंता ना करे मुझे बस मालूम है वली ने पीठ मोड़ा मुख खिरकी की ओर करके बाहर जाकते हुए कहा इतना अकर था गमड़ भी था कि पहली बार जा रही थी और कोई उसमें बाधा डाल दे तो भाई बहुत दिक्कत होने वाला है या उसकी पहली यात्रा थी इस सफर के लिए उसने सचमुच कितनी सवधानी कितनी सवधानी और कठनाईयों से यूजना बनाई थी इसके लिए उसे छोटी छोटी जो रेजगारी भी छोटी छोटी जो रेजगारी भी हाथ लगी रेजगारी मतलब सिक्का भी हाथ लगा इकठी करनी पड़ी उसे अपनी कितनी ही एक छाओं को दवाना परा जैसे कि वह मिठी गोलिया नहीं खड़ी देगी खिलावने गुबारे कुछ भी नहीं लेगी छोटे-छोटे जो उसकी खुआइसी थी उसको मारना परा उसके पैसे बचाने परे तब नो सहर जाएगी 60 पैसे लेकर कितना बड़ा सयन था और फिर बिजिस रूप से उस दिन जब जिब में पैसे होते हुए भी उस दिन जब में पैसे होते हुए भी गाओं के मेले में गोल-गोल घुमने वाले जूले पर बैठने को उसका कितना ही जी चाह रहा था लेकिन उसने वल्ली ने उस जूले पर नहीं चड़ा सहर जाना था भाई सहर जाना जरूरी था ना उसके लिए पैसो की समस्या हल हो जाने पर उसकी दूसरी समस्या यह थी कि वह मा को बताये बिना घर से कैसे खिसके लेकिन इस बात का हाल भी कोई बड़ी कठिनाई पैदा किये बिना ही निकल गया और कोई बड़ी कठिनाई पैदा हुए उससे मनिया हल निकल गया हर रोज दोपहर के खाने के बाद उसकी मा कोई एक बजे से चार बजे चार सारे चार बजे तक सोया करती थी विल्ली का बीच का यह समय गाओं के अंदर सेर सपाटे करने में बीदता था और वल्ली का यह समय गाओं में घूमने के लिए होता था लेकिन आज हुआ यह समय गाओं से बाहर के सेर में लगा रही थी अब मम्मी को पता चलेगा तो बस वल्ली का तो खैर नहीं और आप सभी भी घर छोर का भाग मत जाना नहीं तो ये कहानी है बच्चे चोड़ी भी हो जाते हैं भूल भी जाते हैं इसलिए जही से जाओ जही से ही आओ ठीक है बस चलती जा रही थी कभी खुले मैदान में से कभी किसी गाओं को पीछे छोड़ते हुए और कभी किसी धाबे को कभी यह लगता कि वह सामने से आ रही है आ रही किसी दूसरे गारी को निगल जाएगी मतलब सामने जो गारी आ रही है कभी लगता था कि वह निगल टकरा जाएगी फिर किसी पैदल यात्री को लेकिन यह क्या वह तो उस सब को दूर पीछे छोड़ती हुई बड़ी सवधानी सफाई से आगे निकल गई पेर दोड़ते हुए उसकी ओर आते दिखाई दे रहे थे लेकिन बस रुकने परवे इस्तिर हो जाते और चुप-चप बेबस से खरे रहते अब बस में बैठने के बाद लगता है कि सब चीज चल रहा है और हम लोग बैठे हुए हैं ऐसे यह चक्का चलता है ना हम थोड़े चलते हैं अचानक खुशी के मारे वल्ली तालियां पिटने लगी गाई की एक बचिया अपने दुम उपर उठाए सरक के बीचों बीच बस के ठीक सामने दौर रही थी ड्राइवर जितने जोड से भोपु बजाता होरन बजाता उतना ही ज़्यादा और डर कर बेतहासा भागने लगती मतलब जितना ही ड्राइवर भोपु बजाता उतना ही वो डर कर बेतहास वो भागते रही भागते रही बचिया गाई की बचिया वली को यह द्रिस बहुत ही मज़ेदार लगा वह इतना हसी इतना हसी कि उसकी आखों में आशु आ गया बस बस बेगम साहिबा कंड़क्टर ने कहा बस बस बेगम साहिबा कुछ हसी कल के लिए रहने दो आखिर बजिया एक और निकल गई और फिर बस रेल के फाटक तक जा पहुँची रेल के फाटक तक चली गई दूर से रेल गारी एक बिंदू के समान पास आने पर वह बड़ी और बड़ी होती चली गई जब वह फाटक के पास से धरधराती दंदनाती हुई निकली तो बस हिलने लगी फिर बस आगे बढ़ी और रेलवे एस्टेशन तक जा पहुँची वहाँ से वह भीर भरके वाली एक सरग भीर भराके वाली सरग से गुजरी जहाँ बहुँच जदा भीर होता था जहाँ दोनों और दुकानों के कतारे थी फिर मुड़कर वह एक और बड़ी सरग पर पहुँची इतने बरे सजी हुई दुकाने उनमें एक से एक बढ़कर चमकीले कपरे और दूसरी चीजें भीर की रेलम पेल भीर की रेलम पेल बता पहुँच जदा भीर वल्ली हैरान भोचकी सी हर चीजों को आखे फेल देख रही थी बस रुकी और सभी यातरी उतर गए ठीक है यह बेगम साहिबा आप नहीं उद्रेंगे क्या 30 पैसे की टिकट खतम हो गई कंड़क्टर ने कहा मैं इसी बस से वापस जा रही हूँ उसने अपनी जेव में से 30 पैसे और निकाल कर रेजगारी काउंटर को देते हुए कहा क्या बात है कुछ नहीं मेरा बस में चड़ने को जी चाहा बस तुम सहर देखना नहीं चाहती अकेली ना बाबा ना मुझे डर लगता है उसने कहा उसके हाव भाव पर कंपाउंडर को बरा मज़ा आ रहा था लेकिन तुम्हें बस में आते हुए डर नहीं लगा उसने पूछा कंड़क्टर ने पूछा ठीक है इसमें डर की क्या बात है वली ने जवाब दिया अच्छा तो उतर कर उस जल पकवान गड़ी में हुआओ कॉफी पीलो उसमें डर की क्या बात है मैं नहीं पिऊँगी अच्छा तो क्या मैं तुम्हारे लिए कुछ पकोड़े या चबैना लाओ मतलब कुछ खाने के लिए नस्ता करने के लिए कुछ लाओ नहीं मेरे पास इनके लिए पैसे नहीं है मुझे बस एक टिकर दे दो क्योंकि उसके पास तो साथी पैसा था आने जाने का जल पकवान के लिए तुम्हें पैसे की जरूरत नहीं पैसे मैं दे दूँगा मैंने कहा दिया ना नहीं उसने डिड़ता पुर्वक कहा नियत समय पर बस फिर चल पड़ी मतलब नियमित समय पर बस फिर चल पड़ी लटती बार भी कोई खास भीर नहीं थी एक बार फिर वही द्रिस लेकिन वह जरा भी नहीं उबी हर द्रिस में उसे पहले जैसा मज़ा आ रहा था लेकिन अचानक अब लेकिन अचानक क्या हुआ भाई देखो आगे अरे देखो वह बचिया सरक पर मरी पड़ी थी किसी गारी के नीचे आ गई थी बचिया वह कुछ छन पहले जो एक प्यारा सुन्दर जीव था अब अचानक अपनी सुन्दरता और सजीवता खो रहा था अब वह कितना डरावना लग रहा था फैले हुई टागे पथराई हुई आखे बिख्री हुई आखे खुन से लस्पत बचिया पर कोई गारी ने चड़ा दिया था ओह कितने दुख की बात है यह वहीं बचिया है न जो बस के आगे आगे भाग रही थी जब हम आ रहे थे वल्ली ने कंड़क्टर से पूछा कंड़क्टर ने सीर इला कर बस चली जा रही थी बचिया का खयाल उसे सता रहा था उसका उत्साँ धिला पर गया था अब खिल्की से बाहर जाग कर और दिर्ष से देखने की उसकी इक्षा नहीं रही थी अपने सीट पर जमी बैठी रही और उसके बाद उसने अपने सीट पर बैठना ही अच्छा लगा मतलब खिरकी के बार देखना ही नहीं चाहती थी बस तीन बज कर चालिस मिनट पर उसके गाउ पहुंची वल्ली खरी हुई उसने जमाई लेकर कमर सीधी और कंड़क्टर को बिदा करते हुए बोली अच्छा फिर मिलेंगे जनाब अब कंड़क्टर से बोल रही है अच्छा फिर मिलेंगे जनाब वल्ली कानन अनुबाद बालक राप नागर बालक राम नागर ने अनुबाद किया था ठीक है तो ये हमारा पाठ यहीं पर खतम होता है निचे सब्दार्थ है जो मैं बता देता हूँ ये रहा अपना सब्दार्थ ताकिद, निर्देश, भारा, किराया, मुजाफिर मतव्यात्री और इसके परशनर उतर जो है आप अपने सिक्षक के माध्यम से इसे सिक्षक के अनुसार पनाओ ठीक है मैं बता देता हूँ कहानी से इसको बताना है क्या होता अगर आप सब 8 क्लास में वो पढ़ने तो आता ही होगा छिप छिपा कर मना करना घमंडी इसका मतलब आपको खुद से बताना होगा ओके तो चलो आप सब अपना पढ़ाई कंप्लीट करो और कॉमेंट में जरूर बोलना कि सर कैसे लगा पढ़ाई कैसा लगा ठीक है इंदरजीत स्टेडी पॉइंट में आप सभी का स्वागत है अगर आप सब को कुछ चाहिए कुछ इंफोर्मेशन चाहिए जनकारी चाहिए तो आप कॉमेंट में बोल सकते हो ठीक है